राजधानी राची के अनगड़ा थाना इलाके में 14 मार्च को ही मॉब लिंचिंग की घटना को लेकर घमासान बढ़ता जा रहा है शनिवार को ही इस घटना में ग्रामीडों की पिटाई से मारे गए मुबारक खान की पतनी तबस्म अपने दो छोटे बच्चों के साथ विधान परिसर में सीम हेमन सोरिन से मिलेने पहुची कॉंग्रिस विधायक इर्फान अंसारी भी उनके साथ दिखे और राजसरकार से मुबारक खान की पतनी को 10 लाख रुपया और सरकारी नोकरी सुनुशित करने की मांगी साथ ही आरोपियों को फांसी की सजा देने की मांगी आखों में आसूलिय तबस्सम ने आरूप लगाया कि घटना के दिन उनके पती को धोखे से बुला कर मौके पर ले जाया गया था बतादे कि राची के अंगड़ा इस्थित सिर्कागाउं में शनिवार आधी रात को गरामीडों ने एक युवक को पकड़ा और उसकी जमकर पिटाई कर दी गरामीडों ने युवक पर मोटर साइकल का टायर चोरी का आरूप लगा कर उसे इतना मारा कि उसकी मौत हो गए मृतकी पहचान 26 साल के मुबारक खान के रूप में हुई है इस मामले में पुलिस ने 11 लोगों को हिरासत मिलिया जिन से पूछताच की गई है राची से आशुतोष की रिपोर्ट